दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कुंभ लव rashifal फरवरी 2023। फरवरी का महीना आपके लिए कैसा रहेगा, कुंभ राशि वालों आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपकी रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों फरवरी के महीने में चार परिवर्तन होंगे गोचर में, तीन ग्रहों के। किस प्रकार की स्थिति आपके लिए निर्मित करेंगे यह ग्रह परिवर्तन करके और आपकी love life, married life, relationship की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। सबसे पहले यह ग्रह परिवर्तन जान लेते हैं, उसके बाद में जानेंगे कि फरवरी का महीना, प्रेम वाला महीना आपके लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले शुक्र और सूर्य के परिवर्तन के बारे में बता देते हैं। सूर्य परिवर्तन करेगा तेरह फरवरी को, कुंभ राशि में सूर्य का परिवर्तन होगा और पंद्रह फरवरी को मीन में शुक्र उच्च के हो जाएंगे। दो महत्वपूर्ण परिवर्तन है। बाकी बुध का और परिवर्तन है, बुध सात फरवरी को मकर में जाएंगे और उसके बाद में छब्बीस फरवरी को कुंभ में चले जाएंगे। तो चार परिवर्तन हैं। आइए जानते हैं आपके लिए क्या कुछ दर्शा रहे हैं ये परिवर्तन। दोस्तों rashifal शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा rashifal चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस rashifal को देखें बस सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। सबसे पहली स्थिति हम बात करते हैं जो लोग सिंगल हैं उनके लिए फरवरी कैसा रहेगा। अगर आप बिल्कुल सिंगल हैं तो आपके लिए तो यहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव और काफ़ी अच्छा संकेत दिख रहा है, जहाँ पर लोग आपसे काफ़ी पॉजिटिव बातें करेंगे और आपको अच्छे दोस्त मिलेंगे। लेकिन अगर एक तरफा प्यार करते हैं तो इस महीने आपको बहुत ज़्यादा रोना पड़ेगा, थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम होगी एक तरफा प्यार में आपको, और इस वजह से पूरा महीना आपका बहुत बुरा बीतेगा। सबसे ज़्यादा यहाँ पर राहु की स्थिति नेगेटिविटी दिखा रही है, यानी कि आप उसके लिए बहुत पॉजिटिव हैं और आप बहुत ज़्यादा उसकी केयर कर रहे हैं, उसके लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन वो व्यक्ति ईगो दिखा रहा है, नेगेटिव आपके बारे में बोल रहा है और आपको लेकर के वो आपको बेवकूफ़ समझ रहा है, आपकी रिस्पेक्ट नहीं करता। ऐसी चीज़ें आप नोटिस करेंगे। सबसे ज़्यादा यहाँ पर स्थिति जब बुध के परिवर्तन से सात फरवरी के बाद में चेंज हो जाएगी, बहस ज़्यादा होने लगेगी और छब्बीस फरवरी के आसपास में आपको पता चलेगा कि वो व्यक्ति आपके बिल्कुल भी लायक नहीं, आपको एहसास हो जाएगा। लेकिन फरवरी आपको बहुत रुलाएगा अगर आप एक तरफा प्यार करते हैं या किसी को पसंद करते हैं तो। बात करते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ में ये महीना आपके लिए बहस बहुत ज़्यादा कराएगा। पार्टनर आपके साथ में बहस बहुत करेगा, झगड़े बहुत करेगा और आपके साथ में मनमानी करेगा, जिद करेगा और हर जिद अपनी कैसे भी पूरी करेगा। ये सब होने के बाद में बुध बहस भी कराएंगे, बातचीत भी कराएंगे, सब कुछ होगा और उनकी जिद पूरी भी होगी।
लेकिन जब शुक्र परिवर्तन करेंगे, क्योंकि दिख रहा है कि 15 फरवरी तक वो आपके लिए बहुत ज़्यादा खर्चे करेंगे, आपको कुछ भी करके कैसे भी करके आपकी हर बात मानेंगे या आप अपनी बात आपसे मनवाएंगे खर्चे करके, कुछ भी कुछ भी करके, जिससे कि आप मजबूर हो जाएं वो करने के लिए। फिर शुक्र का जो परिवर्तन होगा उससे ये स्थिति दिखाती है कि बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में संबंध खराब होंगे और थर्ड पार्टी आ सकती है, कोई कहीं अफेयर हो सकता है, कोई चीटिंग कर सकते हैं आपके पार्टनर। तो आपका ब्रेकअप तो नहीं होगा लेकिन बहुत बड़ी चीटिंग आपके साथ में हो सकती है। बहुत ज़्यादा नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में बहस की स्थिति रहेगी, बातचीत फिर से अगर करते हैं तो बहस ही होती रहेगी, कोई भी नतीजा नहीं निकलेगा। आपके लिए यहाँ पर सबसे बुरी स्थिति मैरिड लाइफ के लिए है। जो लोग मैरिड हैं उनके लिए मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा स्थिति खराब रहेगी, बहुत नेगेटिविटी, बहुत ज़्यादा नाराज़गी, थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम, ऐसी स्थितियाँ चलती रहेंगी। इस महीने आपको कुछ ऐसा पता चलेगा जिस जिसे जानने के बाद में आप अपनी मैरिड लाइफ में अभी तक तो एडजस्ट कर रहे थे, जैसे तैसे आपको बहुत बर्दाश्त कर रहे थे आप, लेकिन अब बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो सच्चाई जानने के बाद में आप बहुत ही अपने आप में एक तूफान आ जाएगा आपके मन में और आप सब कुछ खत्म करना चाहेंगे। हो सकता है कि यहाँ पर आपके पार्टनर किसी के साथ में आपके कोई बहुत करीबी या उनके बहुत करीबी रिलेटिव से ही अफेयर में हो, बहुत बरसों से या बहुत महीनों से, और इस चीज़ की सच्चाई आपको पता चल जाए। पहले शक था, अब सच हो जाएगा और उसके बावजूद भी उन्हें उन्हें आप बदलना चाहें तब भी ना बदलें, वो स्थिति कहीं ना कहीं दिख रही है और इस वजह से आपकी मैरिड लाइफ में आप डाइवोर्स की मांग करने लगें या डाइवोर्स के लिए तैयार हो जाएं। जिस शादी को बचाने की बरसों से कोशिश कर रहे थे, अब वो शादी आपकी टूटती दिख रही है। अब बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जिन लोगों का है उनके लिए ये महीना बहुत ज़्यादा ही खास रहेगा, खास करके 15 फरवरी के बाद में। उससे पहले आपके लिए पार्टनर बहुत खर्चे करेगा, आपकी हर बात मानेगा, हर उम्मीद पूरी करेगा और उसके बाद में 15 फरवरी के बाद में तो आप ये समझ लीजिए कि वो आपके लिए हर तरीके से सब कुछ करने के लिए तैयार होगा, आपके लिए अंधा प्यार करने लगेगा, आप जो आप पर बहुत ज़्यादा अंधा विश्वास करने लगेगा। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं दिख रही है आपके फरवरी मंथ की। अब जानते हैं तीन राशियों के बारे में। अगर इन तीन राशियों के पार्टनर आपके होते हैं तो आपकी लव लाइफ अच्छी हो सकती है। सबसे पहली राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है कर्क राशि और तीसरी राशि है मकर राशि। अगर इन राशियों के पार्टनर आपके हैं तो आपके लिए महीना काफ़ी अच्छा हो सकता है। दोस्तों, यह था आपका लव rashifal. अगर आपको लव rashifal पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।